बच्ची की जर्नी की कहानी है, यानी कि वो बच्ची जो सुहानी है उसने ये कहानी लिखी है, वो राइटर है, और वो जो कहानी है वही पूरी फिल्म है। जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको लगेगा आप एक कहानी पढ़ रहे हैं, और एक एंड एंड में उस वो कुछ अचीव करती है। तो ये एक तरह समझ लीजिए नारी सशक्तिकरण का भी एक उदाहरण है कि आप हार मत मानिए। फिल्म का भी योगदान होता है ना। फिल्म एक लाइफ में आपके जो है ट्रेंड सेटर कहते हैं, आपका फैशन हो, आपका कॉन्सेप्ट हो, बातचीत करने का तरीका हो, फिल्म का बहुत प्रभाव पड़ता है। मैंने ये लाइन
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ Sakshi Jha. The lost girl Bollywood में एक ऐसी मूवी आ रही है, आपको बता दें ये मूवी जो है ये उन्नीस सौ चौरासी के जो घटना हुई थी दिल्ली में, ये घटनाक्रम बताया जा रहा है और इसी पर बेस्ड ये मूवी है। और इनके सेकेंड यूनिट director हमारे साथ मौजूद है Prabhat Thakur, इनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि the lost girl, first of all ये जो नाम आपने रखा है The Lost Girl, ये क्यों, एक लड़की खो जाती है?
हाँ देखिए, कि हर कहानी का कोई ना कोई टाइटल तो देना ही पड़ता है, और ये कहानी जिस तरीके से लिखी गई है तो सिर्फ दंगे का महिमा मंडन नहीं किया गया, मतलब दंगे का एक पृष्ठभूमि है और हम सिर्फ दंगे के डिटेल में नहीं जा रहे हैं। दंगे के बाद क्या, दंगे के बाद ये सवाल, देखिए हम लोग फिल्म मेकर हैं, एज ए फिल्म मेकर हमारी भी जिम्मेदारी होती है कि आप फिल्म बना रहे हो, बहुत पैसे खर्च होते हैं, तो क्या सब्जेक्ट है, आप सोसाइटी के सोसाइटी के सामने क्या रखना चाहते हैं। जस्ट लाइक that कि आप कोई पेंटिंग बना रहे हो तो वो यूजफुल है या वेस्टेज है। तो मेरा मानना है कि आप फिल्म बनाओ, इंटरटेनमेंट के लिए बनाओ, लेकिन उसके साथ साथ सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो हमने कुछ तीन साल लगा है इसको रिसर्च वगैरह करने में। मेरे आदित्य रनोलिया जो मेरे मित्र हैं, जो इसके director प्रोड्यूसर हैं, तीन साल से वो इस पर काम कर रहे थे और जब हमारे पास आए तो उन्होंने कहा कि प्रभात भाई एक स्टोरी है। तो ये स्टोरी मेरे से इसलिए कनेक्टेड हुआ, मैं बोकारो का रहने वाला हूँ, बोकारो स्टील सिटी का रहने वाला हूँ। तो बोकारो में नाइनटीन एटी फोर के टाइम पे मैं दस साल का था। तो मैंने इस पूरे देश में जो दंगा हुआ था उसको बहुत करीब से देखा हूँ। दस साल का बच्चा टीवी पे न्यूज़ वगैरह सारा कुछ, तो मैं इससे कनेक्ट हुआ। हम बोले यार ये दर्द तो मैंने भी महसूस किया है, मेरे आसपास में भी ऐसी घटना घटी, तो मैं आपके साथ हूँ। बोले नहीं नहीं आप करते हैं। मगर इसका यूएसपी ये था कि एक बच्ची की जर्नी की कहानी है, यानी कि वो बच्ची जो सुहानी है उसने ये कहानी लिखी है, वो राइटर है, और वो जो कहानी है वही पूरी फिल्म है। जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको लगेगा आप एक कहानी पढ़ रहे हो, तो उसमें वो डिटेल, वो दर्द, वो इमोशन, वो सारा कुछ है कि एक बच्ची जब जिसका पूरा परिवार ख़त्म हो गया या खो गया, उसके बाद क्या, आप पंद्रह दिन बीस दिन कैसे वो भूखे प्यासे रही, कैसे सर्वाइव की नहीं मालूम।
और उस दर्द के बाद, मतलब उस दर्द के बाद उसके लाइफ में कुछ हैपनिंग हुआ, उसके बाद फिर क्या, तो बहुत टर्न ट्विस्ट है और एक एंड एंड में उस वो कुछ अचीव करती है। तो ये एक तरह समझ लीजिए नारी सशक्तिकरण का भी एक उदाहरण है कि आप हार मत मानो।
इस फिल्म को लिखने में कितना टाइम लगा?
लिखने में अगर मैं आपको ईमानदारी से बताऊं तो कहानी ज़रूर थी, लेकिन उसको स्क्रीन पे लाने में, स्क्रीन प्ले तैयार करने में, जिसमें जयशंकर प्रसाद का भी बहुत बड़ा रोल है, आदित्य रनोलिया और जयशंकर प्रसाद दोनों ने मिलकर के काम किया है। तकरीबन तकरीबन राइटिंग राइटिंग में सिर्फ छः महीने लगे थे, सिर्फ राइटिंग राइटिंग में। उससे पहले सिर्फ रिसर्च वर्क था उनका। हाँ,
ऑल ओवर अगर टाइमिंग की बात करें, तीन साल शूट में लगे, छः महीने लिखने में लगा, तो फिर ऑल ओवर कितना टाइम लगा?
नो नो नो, तीन साल सूट में नहीं लगा। सूट में तो बत्तीस चालीस दिन जो लगते हैं वो लगा, फिर पोस्ट में लगा, लेकिन तीन साल प्रोजेक्ट को बोल रहे हैं, जब से वो कहानी पर रिसर्च चालू हुआ, लिखा गया, फिर शूट हुआ, फिर पोस्ट हुआ, तीन साल हम लोगों का इसमें लगा है।
इसमें लग गया ऑल ओवर।
तीन साल तक शूट नहीं चला, नहीं तो कुछ और ही बन जाएगा।
अच्छा, लगता है आपको कि आज की जनरेशन में भी लड़कियों में वही स्ट्रगल वाली, क्योंकि 2024 का दौर चल रहा है और ऐसे में 2024 में भी 20वीं सदी में भी लड़कियां ऐसी ही स्ट्रगल कर रही है।
देखिए, जब तक आप कुछ स्क्रीन पे इंस्पिरेशनल नहीं करेंगे, कुछ ऐसा नहीं होगा जिससे ताकत मिले या महसूस हो या फील हो, तो फिर वेस्टेज ऑफ मनी है। तो महिलाओं का जो आज की डेट में जो आगे आई हैं, तो उसमें कहानियों का भी रोल है, नॉवेल का भी रोल है, फिल्मों का रोल है, गानों का रोल है। आज जितना बोल्डली आप काम कर रहे हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं फिल्म का भी योगदान होता है ना। फिल्म एक लाइफ में आपके जो है ट्रेंड सेटर कहते हैं, आपका फैशन हो, आपका कॉन्सेप्ट हो, बातचीत करने का तरीका हो, फिल्म का बहुत प्रभाव पड़ता है। मैंने ये लाइन ही, ये फील्ड ही इसलिए चुना था कि समाज से मैं कनेक्ट हो सकूँ, बात कर पाऊँ।
बॉलीवुड को लेकर कई सारे रूमर्स भी है कि मतलब बॉलीवुड को कोई मतलब उस अच्छे नज़र से नहीं देखता, एक आध कुछ चुनिंदा ऐसी फिल्में आ जाती है, लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि बॉलीवुड को डिफाइन करने के लिए कि क्या वही अश्लीलता आपने कई बार सुनी होगी बॉलीवुड के लेकर, लेकिन आप क्या सोचते हैं बॉलीवुड को लेकर?
देखिए, अगर आप सिर्फ ये इल्ज़ाम लगाएंगे कि फिल्म वाले अश्लीलता परोसते हैं, तो मैं ये आप पे कहूँगा कि अगर आप देखते हो तो वो बेचते हैं, अगर आप देखना बंद कर दोगे तो बनाना बंद हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं एक दूसरे के पूरक है। जनता ही किसी को हीरो बनाती है, किसी को जीरो बनाती है। अगर ये मेरी फिल्म बहुत पैशन के साथ बनी है, जिसमें आपको बहुत बड़े बड़े स्टार नज़र नहीं आ रहे हैं, तो अगर ऐसी फिल्म अगर आप हिट नहीं कराएंगे या सफल नहीं होगी, तो मेरे जैसा आदमी भी टूट जाएगा, है ना। या फिर या तो मैं बनाना छोड़ दूंगा या फिर उन गलियों में चला जाऊंगा जिस गलियों की आप बात करते हैं। तो ये जनता की भी जिम्मेदारी है कि जो अच्छा काम कर रहे हैं उसको प्रोत्साहित करें। सिर्फ ये इल्ज़ाम लगाना कि अच्छी फिल्म नहीं बनती, अच्छा गाना नहीं बनता, ऐसा नहीं है। अच्छी फिल्में बहुत पहले से बनते आई, अच्छे गाने बहुत पहले से बनते आए हैं, लेकिन जो बहुतायत में हिट होगी उसके पीछे भेड़ चाल चालू हो जाता है। तो इस अश्लीलता और क्राइम और इन चीज़ों के जिम्मेदार कहीं ना कहीं जनता भी है।
Prachi Bansal जो कि टीवी सीरियल्स की लीड एक्ट्रेस रही हैं, उनके साथ काम करके आपको कैसा लगा?
देखिए, हमने ऑडिशन बहुत सारे आर्टिस्टों का लिया था, जिसमें प्राची का एक्सप्रेशन, खास करके उसकी आंखें बोलती है। आपने अगर आप ट्रेलर देखो तो तो she is a very fine actor, मतलब वो सब्जेक्ट को समझने में थोड़ा टाइम मांगती है कि सर मुझे समझने दो, आपने तो बोल दिया, अब एज एक्टर मुझे भी कुछ अपना इनपुट डालना है, मुझे भी करना है। तो प्राची ने अपना काफ़ी संजीदा काम किया है, अपने कैरियर का मुझे लगता है कि अब तक का सबसे बेस्ट काम किया है। टीवी में काम करना और फिल्म में काम करना थोड़ा अंतर है, उस, उसको इसके लिए उसने टाइम भी मांगा था, उसने प्रिपरेशन भी की और काफ़ी बेहतरीन, मतलब एज ए को director मैं कह सकता हूँ कि उसने अपना best of the best performance दिया है।
सर, The Lost Girl कैसा लगा मूवी में काम करके पहले तो?
अ, बहुत अच्छा लगा साक्षी जी, क्योंकि एक्चुअली में अ, ये कहानी पीरियोडिक है, तो जो इसका साउंड डिज़ाइनिंग म्यूज़िक का करने का था वो अ, ऐसा था कि जिसमें टेक्नो साउंड की बजाय लाइव इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह काफ़ी बजाए गए हैं।
हम्म। हम्म।
तो और जो इंडस्ट्री के टॉप के प्लेयर हैं, चाहे वो फ्लूट में हो चाहे वो मैंडोलिन में हो, वो स, उन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। तो उन लोगों के साथ काम करके और एक जो बोलते हैं ना दिल को सुकून, आप इसके जब कमेंट्स भी देखेंगे जो लोगों का फीडबैक आ रहा है, बहुत प्यारा है कि बहुत दिनों के बाद दिल को छूने वाला गाना मिला।
अच्छा, अपनी ही मूवी को देखने की एक्साइटमेंट हो रही है? पाँच अप्रैल को फिल्म रिलीज हो रही है।
चूँकि मैंने बैकग्राउंड भी किया है गाने के अलावा, <clears throat> सॉरी, तो उसमें क्या है कि बेसिकली एक्साइटमेंट से ज़्यादा एप्रीहेंशन मैं बोलूँगा, क्योंकि जो होता है कि कैसा ये करेगी और क्या करेगी, क्योंकि हमने तो मेहनत की है, तो एक्साइटमेंट तो है ही, तभी हम अ, अ, अपने लोगों के बीच में आए हैं कि भाई बताने फिफ्थ अप्रैल को ये फिल्म आ रही है, ज़रूर देखिए, ये कहने के लिए। और एप्रीहेंशन है कि अब अ, बोलते हैं कि पूरा अपना शिद्दत से हमने काम किया है, आगे क्या होगा।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये हमारे साथ Prabhat Thakur मौजूद थे जिन्होंने इस मूवी को जो है डायरेक्ट किया है। आपको बता दें कि The Lost Girl, अगर आपने अभी तक ट्रेलर नहीं देखा है तो यूट्यूब पे जाके आप ट्रेलर देख सकते हैं और ट्रेलर देखने के बाद आप, मैं श्योरिटी देती हूँ कि आप ज़रूर इस मूवी को देखेंगे। आपके इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.